Dear student, recently Reliance GCS global corporate security में सिक्योरिटी एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी आई थी। ऑलमोस्ट भारत का सभी स्टूडेंट जो एलिजिबल है वो अप्लाई करना चाहता है और जिनके ग्रेजुएशन में 45 परसेंटेज टू बिलो 50 परसेंटेज है वो भी इच्छुक है अप्लाई करने के लिए। इस वीडियो में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट रखे हैं, एट इंपॉर्टेंट पॉइंट रखे हैं और बेनिफिट्स के बारे में भी हम पता करेंगे कि एनसीसी का बेनिफिट्स क्या इसमें मिलेगा या नहीं मिलेगा। एग्जाम आपका ऑनलाइन होगा तो कैसे होगा, घर बैठ के होगा या बाहर होगा, कैसे आप अपने एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। ये वीडियो आप अगर देखना भी नहीं चाहते तो जबरदस्ती मन बना के ये वीडियो देख ले। इसमें सभी डाउट्स जो आपके इस वैकेंसीज को लेके बन रहे हैं, कहाँ से प्रिपरेशन करें, कैसे एग्जाम होगा और गाइस सभी चीजों के बारे में आपको पता चल जाएगा। वीडियो को कंप्लीट देख लेना। देखो, पहला क्वेश्चन जो है हमारा, बॉन्ड पांच साल का कराती है reliance या नहीं कराती है। देखो, reliance कोई बॉन्ड आपसे नहीं लेगी, पांच साल का दस साल का कोई नहीं लेगी। भारत की सबसे अच्छी सिक्योरिटी, स्किल्ड सिक्योरिटी reliance की है। और यहाँ पे ऐसा छोटा मोटा काम नहीं है कि आपको किसी दूसरी जगह मेट्रो की सिक्योरिटी कराएगा, किसी कचरे की सिक्योरिटी कराएगा, ऐसा काम नहीं है। किसी एटीएम की सिक्योरिटी कराएगा, ऐसा काम नहीं है। बड़े बड़े उद्योग जो reliance के हैं और reliance परिवार के साथ, reliance फैमिली के साथ आपको रहना पड़ सकता है। तो यहाँ पे reliance फैमिली सारी way to way talking English में करती है, डे बाय डे ये शेड्यूल चलता रहता है, आपको वो सब फॉलोअप लेना है। तो सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए reliance जो है आपको एक साल की ट्रेनिंग देगा। वन ईयर, वन ईयर आपकी ट्रेनिंग है। इसमें आपको ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के अराउंड सैलरी पे करेगा, फिर आपको जो है फोर्टी थाउजेंड के अराउंड वो सैलरी पे करेगा। भारत की एकमात्र ऐसी कंपनी, प्राइवेट कंपनी है रिलायंस ग्लोबल सिक्योरिटी, जिसमें एक प्राइवेट जॉब करने का आपको बुरा फील नहीं होगा, क्योंकि इसमें सब फैसिलिटी है, गवर्नमेंट से भी अच्छी फैसिलिटी है और लाइफ ए वन सेट है। ठीक है, ये तो कोई बॉन्ड नहीं होगा आपका, ये परमानेंट वैकेंसीज है आपकी। ठीक है, कोई बॉन्ड नहीं होगा। ठीक है, मेडिकल एग्जाम, कुछ स्टूडेंट ने पूछा इसमें मेडिकल एग्जाम भी होगा या नहीं होगा। भाई मेडिकल एग्जाम भी होगा, आपका कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट भी होगा, फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। आपने कभी सुना है एसएसबी? एसएसबी का नाम सुना है, जो एनडीए में आपका एसएसबी इंटरव्यू होता है, ये पांच दिन का होता है आपका, पहले सात दिन का होता था, वो सुना है, जिसमें पीपीटी, पिक्चर परसेप्शन टेस्ट, ठीक है, फिजिकल असेसमेंट टेस्ट, ये सारे टेस्ट होते थे, डे बाय डे आपको टेस्ट मिलते थे। ये सुना है एनडी एसएसबी।
उस लेवल का ये एग्जाम है और इजी नहीं है प्रिपरेशन करना। अगर आप सोच रहे हो कि प्राइवेट जॉब है, आप इसमें बिना पढ़ के भी एग्जाम दे के पास हो जाओगे, वो आपकी गलत फहमी है। ये क्लियर बता दूं, पढ़े लिखे ही एग्जाम में फेल होते हैं। रिसेंटली जब इसकी 2023 में वैकेंसीज आई थी, मैंने अच्छा अच्छा स्टूडेंट फेल होते इसमें देखा है, जिसकी इंग्लिश भी अच्छी है वो भी फेल होते देखा है। सभी क्वेश्चन करेंगे हम। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, how will be the exam, इसका एग्जाम कैसे होगा, कैसे आपको एग्जाम देना है। मैंने एक वीडियो बनाई थी कुछ टॉपिक को लेके, मैंने एक वीडियो बनाई थी रिसेंटली Syllabus की, जो कंप्लीट इसके Syllabus पर वीडियो है, उसकी बुक लिस्ट भी आपको एक दो दिन में देखने को मिल जाएगी। उसमें से पढ़ लोगे तो ऑलमोस्ट 80% आपका Syllabus वहां से भी कवर हो जाएगा। कोई भी टेंशन नहीं है आपको इधर उधर कोचिंग करने की या पढ़ने की, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना आप स्टडी को लेके। हाँ, वो वीडियो अगर नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। ये एग्जाम आपका ऑनलाइन होगा। पहले क्या था, 2023 में मैक्सिमम 2023 मैक्सिमम 30 क्वेश्चन तो आए थे नॉर्मल, जैसे कि यहाँ पे आपका जनरल नॉलेज से, करंट अफेयर से, न्यूमेरिकल एबिलिटी से, इंग्लिश से ऐसे क्वेश्चन आए थे यहाँ पे, रीजनिंग से। तो 30 क्वेश्चन सभी में से जो थे यहाँ पे 2 से 3 क्वेश्चन थे, मैक्सिमम 5 क्वेश्चन थे, ऐसे क्वेश्चन थे। और इससे पहले हम लेके चले तो नॉर्मल जो क्वेश्चन थे जो सभी गवर्नमेंट, अ, प्रिपरेशन एग्जाम में होता है उसमें 70 क्वेश्चन थे। तो इस साल ये क्या देंगे, 70 क्वेश्चन देंगे या 30 क्वेश्चन देंगे, कोई भरोसा नहीं इनका। लेकिन आपको प्रिपरेशन अपना स्ट्रोंग रखना है, ठीक है। आपके 70 क्वेश्चन आए, क्वेश्चन ज्यादा आएंगे तो आपका सिलेक्शन का चांस ज्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि हो सकता है कि ज्यादा क्वेश्चन अगर आए तो हो सकता है जो 50-60 क्वेश्चन आपके पढ़े लिखे मिल जाए। अगर कम क्वेश्चन आएंगे तो ऐसा हो सकता है 15 ही क्वेश्चन आपके जो है इस out of Syllabus, out of study मिले, तो 15 क्वेश्चन में से कैसे आप पास करोगे। तो यहाँ पे दोनों पैटर्न है, किसी कैसा भी क्वेश्चन आ सकता है। इसका जो एग्जाम है ऑनलाइन एग्जाम होगा, घर बैठ के कैमरे के साथ आपको अपना एग्जाम देना है, ठीक है। कैमरे के साथ आपको एग्जाम देना है, आप फोन से भी दे सकते हो, लैपटॉप से भी दे सकते हो, किसी साइबर कैफे जाके आप अपना एग्जाम दे सकते हो। साइबर कैफे पर आप जो है ईयरबड्स या फिर जो है यहाँ पे ब्लूटूथ ईयरफोन लगा के एग्जाम दे सकते हो। लेकिन याद रहे, आपको अपना बॉडी का मूवमेंट बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपने बॉडी का मूवमेंट किया तो आप ऑन द सपोर्ट आप फेल कर जाओगे। अगर आपने गर्दन हल्की सी भी ऐसे कर ली तो ऑन द सपोर्ट आप फेल कर जाओगे। स्टूडेंट का ये फीडबैक है जिन्होंने 2023 में एग्जाम दिया। ये हो गया आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, ठीक है। फाइनली स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता, बिल्कुल कर सकता है। फाइनल ईयर स्टूडेंट अप्लाई बिल्कुल कर सकता है जिनका रिजल्ट अवेटेड है और जिनका जो फाइनल ईयर स्टूडेंट है उनके सभी एग्जाम में 50% परसेंटेज मार्क्स है तो वो अप्लाई कर सकता है भाई। 50 परसेंटेज मार्क्स है तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर फाइनल ईयर में आपके 50 परसेंटेज मार्क्स नहीं बने, किसी कारणवश आपके 48, 45 परसेंटेज भी रह गए, तो आपका जो कैंडिडेचर है वो रिजेक्ट कर देंगे ऑन द टाइम. क्योंकि भाई जब डिग्री मांगेंगे तो उसमें देखेंगे जो इनका क्राइटेरिया है फुलफिल नहीं होता है। reliance को स्टूडेंट की जरूरत नहीं है, स्टूडेंट खुद reliance के पास जाता है और अच्छी खासी जॉब है, गवर्नमेंट से अच्छी जॉब है। Group D and group C की जो आप जॉब ढूंढ रहे हो ग्रेजुएशन की, उससे 101 गुना, 101 गुना सबसे बेस्ट जॉब ये है, ठीक है, ये जॉब है, ठीक है। अब बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव की, 45 टू बिलो 50 परसेंट स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता। देखो गाइज, ऐसा तो कुछ नहीं लिखा कि अप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता, और आपकी पॉकेट से भी कोई पैसा नहीं जा रहा है अप्लाई करने के लिए, तो ध्यान रहे 48 टू 49 परसेंट आपके नंबर है तो आप बेझिझक इसमें अप्लाई कर सकते हो। नंबर आया तो ठीक, नहीं आया तो ठीक, एग्जाम तो फेस करो एटलीस्ट, आपको पता चले कि क्या सिनेरियो एग्जाम कैसे होता है। अपने भाई अपने फ्रेंड को भी गाइड कर सकते हो अगर बाई चांस आपका एग्जाम हो गया, नहीं हुआ तो कोई गुमान नहीं भाई किसी चीज़ का, क्योंकि आपकी परसेंटेज कम थी। हाँ, अगर आपका 48 टू 49 परसेंटेज के साथ साथ एनसीसी का सर्टिफिकेट है, यहाँ पे सी सर्टिफिकेट आपके पास है, तो बेनिफिट आपको मिल सकता है। चांसेस है 99% कि आपको इस चीज का बेनिफिट मिले और सिलेक्शन लिस्ट में भी नाम आए, तो आप अप्लाई कर दो भाई, ठीक है, अप्लाई कर दो बिल्कुल। 48 परसेंटेज से ऊपर आप अप्लाई कर दो। कोई अगर कोई मतलब कि अगर आपका चयन भी नहीं होगा तो कोई गुमान नहीं किसी चीज का, ठीक है। एज रिलैक्सेशन, भाई नोटिफिकेशन तो ऐसा कुछ आ नहीं, दो चार इमेज यहाँ पे रिलीज हुई है, इवन आप भी देख सकते हो, उन सभी टेलीग्राम WhatsApp ग्रुप पे ये इमेज आ रही है, तो आप देख सकते हो। एज का रिलैक्सेशन जो है ये नहीं देती है। अगर ऐसा कुछ होता है तो हम डेफिनेटली उसके ऊपर एक अपडेट वीडियो बनाएंगे और आपको बताएंगे कि हाँ एज रिलैक्सेशन है। इवन मैं भी देख रहा हूँ, जितना भी मैं ट्राई कर सकता हूँ मैं उतना ट्राई करूंगा, जो भी क्लू पॉइंट मुझे मिलेगा एज को लेके और जो आपके पॉइंट्स है, आपके कुछ डाउट्स भी है तो आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हो, मैं वो डाउट्स आपके क्लियर करने के लिए ट्राई करूंगा। मैं खुद फाइंड आउट कर रहा हूँ कि एज रिलैक्सेशन है या नहीं है, अभी भी ये टॉपिक पेंडिंग है, मेरे हिसाब से तो नहीं होगा क्योंकि कहीं पर भी इस पॉइंट का कोई जिक्र नहीं किया गया। एग्जाम लैंग्वेज, सब स्टूडेंट पूछते हैं कि एग्जाम हिंदी में होगा या नहीं होगा, इसका भी कोई जिक्र नहीं किया गया कि एग्जाम इंग्लिश में है हिंदी में है। देखो एग्जाम आपका मोस्टली मोस्टली मुझे लगता है जहां तक इंग्लिश में होगा, क्योंकि ये, ये जो है ना ये हाई सिक्योरिटी वाला सीन है आपका, आपको अच्छी बात करने का तरीका एवं सब चीज आना चाहिए, क्योंकि इसमें एक आपका एसे भी आ सकता है, एसे भी आ सकता है जो 200 वर्ड बिलो, बिलो 200 वर्ड का आपका 200 वर्ड बिलो, बिलो आपको लिखना है, एक ऐसे भी आ सकता है, तो वो इंग्लिश में होगा, तो एग्जाम भी मुझे लगता है इंग्लिश में होगा। इंग्लिश से घबराना नहीं है, एग्जाम कैसे होगा ए टू जेड सारी डिटेल। रिसेंटली मैंने सिलेबस की वीडियो बनाई थी, एग्जाम कैसे होगा वो सारी डिटेल एक एक पॉइंट को लेके ब्रीफली डिस्कस करूंगा आपके साथ। आपका मैट एग्जाम कैसे होगा एक एक पॉइंट आपको बताऊंगा कि ए बी क्या क्या सिनेरियो बन सकते हैं मैट एग्जाम में, आपको कैसे क्रैक कर सकते हो, ठीक है। जीडी आप कैसे क्रैक कैसे क्रैक कर सकते हो, क्या जीडी में होगा, पैट एग्जाम क्या है, पीईटी एग्जाम क्या है, पीआई कैसे क्रैक कर सकते हो, सारी चीज आपको गाइड करूंगा। आप चैनल के साथ जुड़े रहो, घबराना नहीं है। वैकेंसी परमानेंट है, कॉन्ट्रैक्ट बिल्कुल वैकेंसी परमानेंट है, कोई कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे नहीं है। वैकेंसीज में आप बेझिझक अप्लाई करो, एक बार आपका सिलेक्शन लाइफ सेट, कोई टेंशन नहीं है। फैमिली एंजॉय करो, फैमिली को बेनिफिट है। रिलायंस एयरलाइन है, रिलायंस इंडस्ट्री है, रिलायंस मेडिकल है, रिलायंस हॉस्पिटल है, बहुत सारी फैसिलिटी आपको मिल रही है, तो क्या घबराने की जरूरत है आप लोगों को, कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बात करेंगे एग्जाम की। MAT exam, mental aptitude test, ये नाम में ही कुछ अलग लग रहा है। मेंटल एप्टीट्यूड मतलब दिमाग की स्थिति को जानने के लिए ये टेस्ट किया जाता है, और दिमाग की स्थिति कोई जब जान सकता है जब आपका एक एग्जाम होगा। एग्जाम ज्यादा कुछ हार्ड नहीं होगा, इजी एग्जाम होगा, तो ये मेंटल एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, ठीक है। GD group discussion, group discussion mostly अगर आप राइट्स हो, आपके थ्रोट्स राइट है, आपके क्वेश्चन राइट है, तो यहाँ पे आप हिंदी मिक्स कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं भाई, सिक्योरिटी की जॉब है, कोई हवा नहीं है यहाँ पे, ठीक है। मिल रही तो मिल रही, नहीं मिल रही तो नहीं मिल रही, दूसरी मिल जाएगी, कोई जरूरी थोड़ा भाई लेनी है जॉब, ठीक है भाई, दो पैसे कम कमा लेंगे, बट नहीं आता तो नहीं आता हमको, ठीक है। और आप जो सोच रहे हो ना, और आप जैसे ही स्टूडेंट वहां पे हजार मिलेंगे, ये बात याद करके रखना, ठीक है। सिर्फ ये यहाँ पे दस हजार से ऊपर जो एप्लीकेंट है वो मैट एग्जाम में रखते हैं, और तीन हजार ये जीडी वगैरह में रखते हैं। पर्सनैलिटी असेसमेंट टेस्ट कोई बड़ा हवा नहीं है भाई, आपकी पर्सनैलिटी के रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। क्वेश्चन अर्ली मॉर्निंग उठना, get ready all the questions, जो भी आपके पास क्वेश्चन आएंगे, जो भी आपके पास डे टू डे टास्क होगी उनके लिए रेडी रहो, बी मोटिवेटेड एंड पॉजिटिव रहो, बस वही पर्सनैलिटी का टेस्ट होता है, कुछ नहीं होता। PET exam physical efficiency test, body का सारा एफिशिएंसी देखी जाएगी आपकी, खेल कूद में कैसी कमान है, कितनी पावर है आपके अंदर, क्या करने की क्षमता है, आपको वहां पे चीता बना देंगे, जैसे कमांडो नहीं होता ऐसे आपको यहाँ पे चीता बना दे, कमांडो की तरह आपको बिल्कुल क्विकली एक्शन लेना आपको सिखा देंगे, सारी चीज आपको देख देंगे। यही तो होता है physical efficiency test, running वनिंग देखेंगे अभी, फिर वहां पे कराएंगे। पांच एक साल की ट्रेनिंग में क्या होता है भाई, ऑफिसर बना के रखते हैं भाई, ये तो एनडीसी खतरनाक ट्रेनिंग यहाँ पे होती है। पर्सनल इंटरव्यू, पर्सनल इंटरव्यू में कोई खास नहीं है, आपका बैकग्राउंड पूछेंगे। देखो सारी चीज मैं यहाँ पे आपको डिटेल में डिस्कस करूंगा, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं, बस आप कमेंट करना शुरू करो, मैं वीडियो बनाना शुरू करता हूँ। Thank you guys.